जय हिंद साथियों, मैं आपके बीच एक बार पुनः उपस्थित हो गया हूं। Exampur Teaching School की ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, जोरदार तरीके से स्वागत है भाई। सभी लोग जल्दी जल्दी उपस्थित हो जाएं, फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। भारत के सबसे बड़े शैक्षिक मंच Exampur Teaching School की ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जल्दी जल्दी सब लोग आ जाइए भाई, फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। ठीक है, चलिए भाई। <clears throat> मैनपाल गौतम जी, अभिषेक जी, प्रीति गुप्ता, सभी लोग आ चुके हैं भाई। धीरे धीरे जल्दी जल्दी सब लोग आ जाइए, फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आज हम लोग टॉपिक, भैया कौन सा टॉपिक, बहुत ही बढ़िया टॉपिक आज हम लोग चर्चा करेंगे उपराष्ट्रपति के विषय में। किसके विषय में? उपराष्ट्रपति के विषय में आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, थोड़ा से कमेंट नहीं देख पाएंगे हम लोग, सीधे अपने टॉपिक पे चलेंगे। ठीक है, क्योंकि आज हम आपको पढ़ाएंगे क्या, थियरी। ठीक है, और किसके बारे में भैया, आपके उपराष्ट्रपति के बारे में। आइए चलते हैं हम लोग अपने सीधे टॉपिक पे चलते हैं, देखते हैं भाई। बात हम करते हैं आज उपराष्ट्रपति, किसकी बात करेंगे आज हम लोग चर्चा करेंगे भैया उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति का मतलब अच्छी तरह जानते होंगे, इनको हम क्या बोलते हैं, the vice president. क्या बोलते हैं भैया, the vice, vice president, vice president. यानी कहने का मतलब कि आज हम लोग बात किसके बारे में करेंगे भैया, वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति के विषय में आज हम अध्ययन करेंगे। ठीक है, एक चीज ध्यान दीजिएगा, परीक्षा कोई भी हो, चाहे आपका एग्जाम बड़ा हो या छोटा हो, उपराष्ट्रपति का भी टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है जो कि आए दिन एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन टच करता रहता है। तो भैया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो आप लोग इसको ध्यान से सुनिएगा कि इसमें क्या-क्या चीजें हमको जानना बहुत ही जरूरी है, जो कि परीक्षा के व्यू के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, जो कि आए दिन एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं उपराष्ट्रपति पर उन्हीं क्वेश्चन को लेकर यहाँ पर आपके सामने बढ़िया से प्रस्तुत करूंगा। तो आइए चलते हैं हम लोग भैया उपराष्ट्रपति के विषय में अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले तो हमको जानना होगा उपराष्ट्रपति के बारे में एक आर्टिकल है, कौन सा। एक चीज ध्यान दीजिएगा, आपको ध्यान देने की बात यह है कि उपराष्ट्रपति से संबंधित जो महत्वपूर्ण आपके आर्टिकल हैं, अनुच्छेद हैं, उनके विषय में हमको विशेष रूप से जानना होगा। इसलिए आए दिन वो आर्टिकल, वो अनुच्छेद आपसे पूछे जाते हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन कभी पूछा जाए कि आर्टिकल 63 में क्या बात कही गई है, तो आप लोग क्या बताएंगे भैया कि आर्टिकल 63 में क्या बात कही गई है। मैं बताता हूं कि इसमें क्या बात कही गई है।
63 में बात की गई है भारत में, कहां पर? भारत में एक उपराष्ट्रपति होगा, एक उपराष्ट्रपति, एक उपराष्ट्रपति होगा। बात को समझ रहे हैं? क्या होगा भैया? एक उपराष्ट्रपति होगा। ये बात आप बिल्कुल समझ रहे हैं। चलिए एक सेकंड, ये जैसे हमने पेज लेना है हमको, तो कैसे लेंगे इसको बताओ पहले, हम म्यूट कर देंगे। पेज लेना है जैसे, तो भाई बात हम करते हैं कहां पर, बात हम लोग कर रहे थे उपराष्ट्रपति के बारे में, ठीक है। तो अनुच्छेद 63 में यह कहा गया है कि भारत में एक उपराष्ट्रपति होगा, ये बात कही गई किसमें? आर्टिकल 63 में। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, क्या ध्यान देने की बात है भाई, यहां पर ध्यान देने की बात है। दूसरी बात क्या ध्यान देने की बात है, एक आर्टिकल आपका कौन सा है और भैया 64 वाला आर्टिकल क्या कहता है? 64 वाले आर्टिकल में यह कहा गया है कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होगा। तो मैं बताना चाहूंगा राज्यसभा, राज्यसभा का पदेन सभापति, पदेन सभापति भैया कौन होंगे? आपके उपराष्ट्रपति महोदय। कौन होंगे? आपके उपराष्ट्रपति। तो ध्यान दीजिएगा, दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आए दिन एग्जाम में पूछा जाता है कि 63 वाले आर्टिकल में क्या है, तो आप कहेंगे कि भारत में एक उपराष्ट्रपति होगा। इस बात का जिक्र आपके 63 वाले आर्टिकल में कहा गया है। 64 वाले आर्टिकल में क्या कहा गया है? राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होगा या राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होगा। अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको बताना होगा कि उपराष्ट्रपति। बात को समझ रहे हैं? ये दो आर्टिकल बहुत ही महत्वपूर्ण। इसके अलावा एक आर्टिकल और बहुत ही महत्वपूर्ण है भैया, क्या है? आर्टिकल 65 है भैया, 65 है वो कौन सा आर्टिकल? 65, 63, 64, 65। अब हम आते हैं 65 पे। यहां पर क्या ये बात कही गई है? कार्यवाहक, कैसे भैया? कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति। कहने का मतलब यह है, क्या मतलब है कि अगर आपके राष्ट्रपति का पद खाली है किसी कारणवश, तो भैया उपराष्ट्रपति महोदय आपके राष्ट्रपति के कार्यवाहक यानी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे आपके कौन? उपराष्ट्रपति। तो भैया कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करेंगे, ये बात कही गई है। बात को समझ रहे हैं? यहां तक बात समझ में आ रही होगी। ये तो रही बात 65 में। भाई अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि 60 जो 6 वाला आर्टिकल है, क्या 66 में क्या कहा गया है, तो उसके भी बारे में हम चर्चा करेंगे। आर्टिकल 66 इसके बारे में क्या बात है भाई? उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में है। क्या? उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में है। कौन सा आर्टिकल? 66। उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में किसमें जिक्र किया गया भैया? तो आर्टिकल 66। बात को समझ, 63 हुआ, 64, 65, 66। बात को समझ रहे हैं? अब हम आते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल 69। कौन सा आर्टिकल भैया? 69 वाला आर्टिकल। ये क्या कहता है? ये बात कहता है, क्या कहता है? उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण, उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण के बारे में ये आर्टिकल क्या कहता है भैया? उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण करना है, उसके बारे में बात करता है आपका 61 वाला आर्टिकल। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, उपराष्ट्रपति भैया किसके समक्ष शपथ ग्रहण करते हैं, तो ये भी बात जान लीजिए। बहरहाल वो आपका आर्टिकल इस आर्टिकल में नहीं है, ध्यान दीजिएगा। कहने का मतलब उपराष्ट्रपति शपथ ग्रहण के बारे में बात की गई है, तो आपका 69 किसके उपराष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ ग्रहण करेगा भाई? उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के समक्ष, राष्ट्रपति के समक्ष शपथ ग्रहण करेगा, शपथ ग्रहण करेगा। बात को समझ रहे हैं? यानी उपराष्ट्रपति शपथ ग्रहण करेगा किस आर्टिकल में? 69 में करेगा। किसके समक्ष शपथ ग्रहण करेगा? तो भैया आपको बताना होगा किसके समक्ष, तो किसके भैया? आपके राष्ट्रपति के समक्ष शपथ ग्रहण करेंगे आपके उपराष्ट्रपति महोदय। बात को समझ रहे हैं? चलिए आते हैं फिर एक बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल है, कौन सा भाई आर्टिकल है? 69 के बाद अब हम आते हैं 71। भाई 71 आर्टिकल ये क्या कहता है भाई? ये आर्टिकल क्या कहता है, आइए देखते हैं हम लोग। 71 वाला आर्टिकल कहता है, इसमें दो बातों का जिक्र किया गया है। तो चूंकि हम लोग बात कर रहे हैं उपराष्ट्रपति के बारे में, तो भैया चूंकि राष्ट्रपति के भी बारे में है, उपराष्ट्रपति के भी बारे में है, दोनों दोनों पदाधिकारियों के बारे में है, तो इसलिए 71 वाला आर्टिकल आपको जानना बहुत जरूरी है। 71 वाले आर्टिकल में क्या बात कही गई भैया? इसमें यह कहा गया है कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, यानी राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित किसी भी विवाद के लिए, किसी भी विवाद के लिए, किसी भी विवाद के लिए कौन जिम्मेदार होगा, उसका निपटारा कौन करेगा? राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई विवाद अगर खड़ा होता है तो उसका समाधान, उसका निराकरण कौन करेगा? तो भैया उस किसी भी विवाद के लिए समस्या का निराकरण, समस्या का निराकरण कौन करेगा भाई? निराकरण अगर कोई करेगा तो आपका सुप्रीम कोर्ट करेगा भैया। कौन? Supreme court. बात को समझ रहे हैं भैया? सुप्रीम कोर्ट यानी कहने का मतलब उच्चतम न्यायालय। ये आपका उच्चतम न्यायालय उसका हला भला करेगा, उसका निपटारा करेगा। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ रही है। चलिए भाई 71 हो गया, यानी उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई विवाद हो या राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई विवाद हो तो उसका समस्या समाधान कौन करेगा? आपका उच्चतम न्यायालय करेगा। अब हम आते हैं आगे की तरफ, देखते हैं और क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं आए दिन, जो कि हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्या पूछे जाते हैं भाई, आइए देखते हैं। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, आर्टिकल जो 66 है, कौन सा?
अनुच्छेद जो 66 है इसमें क्या कहा गया है जानते हैं? राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बात की गई है, ठीक है। संसद के संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्यों सभी सदस्यों से मिलकर जो निर्वाचक मंडल बनेगा, जो निर्वाचक मंडल होगा, जो निर्वाचक मंडल बनेगा, वही भैया आपके उपराष्ट्रपति के उपराष्ट्रपति चुनाव वही लोग करते हैं, ठीक है। संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्यों से मिलकर जो निर्वाचक मंडल होगा वही लोग जो है निर्वाचन करते हैं, किनका? आपके उपराष्ट्रपति का। एक चीज ध्यान दीजिएगा, उपराष्ट्रपति पद के लिए अगर हम बात करें तो उनके उस पद के लिए कौन व्यक्ति जा सकता है, उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव कौन लड़ सकता है, उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव कौन व्यक्ति लड़ सकता है, उसके लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें योग्यता की, किसकी बात करें? उपराष्ट्रपति पद की योग्यता। भैया योग्यता क्या होनी चाहिए हो, योग्यता क्या होनी चाहिए? उपराष्ट्रपति पद का अगर आपको चुनाव लड़ना है तो उसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, सबसे पहले आपको ध्यान देना है क्या योग्यता होनी चाहिए। पहली बात तो भैया भारत का नागरिक होना चाहिए। क्या होना चाहिए? भारत का नागरिक होना चाहिए, ये बात होनी चाहिए, उनके अंदर ये योग्यता होनी चाहिए। बात को समझ रहे हैं? चलिए, और दूसरा पॉइंट क्या होना चाहिए? दूसरा पॉइंट है कि कम से कम, कम से कम 35 वर्ष, कितना? 35 वर्ष पूरी होनी चाहिए, पूरी होनी चाहिए। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ रहा है तो उसके लिए ये योग्यता है कि पहली बात तो वो भारत का नागरिक हो, दूसरी बात क्या है कि कम से कम एज उनकी कम से कम 35 होनी चाहिए। तीसरी बात क्या होनी चाहिए? तीसरी भी बात आप लोग समझिएगा, कहा भैया? राज्यसभा का सदस्य, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए।
यानी इतनी बातें कम से कम होनी चाहिए। विशेष रूप से आप लोग ध्यान दीजिएगा, तीन पॉइंट आपको जरूर जानना है कि भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरी बात, उनकी कम से कम एज कितनी होनी चाहिए भैया? कम से कम 35 वर्ष एज होनी चाहिए। तीसरी बात, यहां पर राज्यसभा का ध्यान दीजिएगा, राज्यसभा का जो सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए उपराष्ट्रपति के पद के लिए। बात को समझ रहे हैं? और एक चीज ध्यान दीजिएगा कि लोग, कहने का मतलब कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, थोड़ा सा हम बात कर दें राष्ट्रपति के भी बारे में। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के लिए अगर आपको चुनाव लड़ना है, एक तरफ राष्ट्रपति को रखिए, दूसरी तरफ उपराष्ट्रपति को रखिए, तो राष्ट्रपति पद के लिए अगर चुनाव किसी को लड़ना है, किसके लिए? राष्ट्रपति पद के लिए अगर चुनाव किसी व्यक्ति को लड़ना है तो उसके लिए पहला वाला पॉइंट जो है कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए, ये बात राष्ट्रपति के लिए भी, उनके भी ऊपर फार्मूला लागू होता है। और दूसरी बात, कम से कम 35 वर्ष एज होनी चाहिए, तो ये बात भैया राष्ट्रपति के लिए भी होनी चाहिए। कहने का मतलब यह है कि राष्ट्रपति पद के लिए भी पहला वाला पॉइंट और दूसरा वाला पॉइंट उनके लिए भी, राष्ट्रपति पद के लिए भी योग्यता है और आपके उपराष्ट्रपति पद के लिए भी, दोनों लोगों के लिए योग्यताएं, दोनों पॉइंट समान हैं। और तीसरा जो पॉइंट है आपका, यहाँ पर राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, किसके लिए? आपके उपराष्ट्रपति पद के लिए। वहीं पर, वहीं पर तीसरे वाले पॉइंट में क्या डिफरेंस हो जाता है कि अगर राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ना है, किसके? राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ना है, तो भैया राज्यसभा की जगह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, ये बात होनी चाहिए राष्ट्रपति के लिए। बात को समझ रहे हैं? चलिए, कहने का मतलब मैं थोड़ा से बारीकी के साथ बताना चाहूंगा, हल्का से यहां आप लोग समझ लीजिए बारीकी की भाषा में क्या समझना है कि अगर आप ऐसे समझ लीजिए कि एक तरफ आपके राष्ट्रपति महोदय हैं और दूसरी तरफ आपके उपराष्ट्रपति महोदय हैं। थोड़ा सा मैं कंपैरिजन हल्का से करना चाहूंगा, ज्यादा नहीं, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं उपराष्ट्रपति। देखिए दोनों पॉइंट, वह भारत का नागरिक होना चाहिए, यहां पर भी होना चाहिए, यहां पर भी होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट जो है 35 वर्ष की एज वाला मामला, तो यहां भी होना चाहिए और यहां भी होना चाहिए। तीसरा वाला जो पॉइंट बनता है राष्ट्रपति पद के लिए, तो भैया यहां पर ये लोकसभा, किसके लिए? लोकसभा का सदस्य, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, निर्वाचित, ठीक है, होने की योग्यता होनी चाहिए, योग्यता। बात को समझ रहे हैं, बारीकी समझ लीजिएगा। तीसरा यहां जो पॉइंट बनेगा आपका, यहां पर उपराष्ट्रपति पद के लिए राज्यसभा का, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए। बात को समझ रहे हैं? और एक चीज ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रपति पद के लिए अगर कोई व्यक्ति खड़ा होता है चुनाव के लिए तो उसके लिए कम से कम कितने कितने भैया ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रपति पद के लिए अगर हम बात करेंगे तो पचास पचास, कितने कितने भैया, पचास पचास पचास, यानी पचास प्रस्तावक होने चाहिए। यहां पर ध्यान दीजिएगा, पचास आपके प्रस्तावक होने चाहिए और पचास ही आपके अनुमोदक होने चाहिए। बात को समझिएगा, बारीकी क्या है, पचास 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 प्रस्तावक और पचास अनुमोदक होने चाहिए अगर कोई व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ने जा रहा है। ठीक है, इतने व्यक्तियों के द्वारा प्रस्तावक और अनुमोदक होने चाहिए। यहां पर क्या पॉइंट बनता है, यहां पर अगर उपराष्ट्रपति पद के लिए कोई चुनाव लड़ने जा रहा है तो उसके लिए कितने कितने प्रस्तावक, तो भैया बीस सदस्य, बीस आप प्रस्तावक होने चाहिए। कितने? बीस प्रस्तावक होने चाहिए और बीस आपके क्या होने चाहिए, अनुमोदक। यही इतनी बारीकी है। यहां पर बीस बीस रहेंगे, यहां पर पचास पचास रहेंगे और यहां पर केवल डिफरेंस है कि लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होना है, यहां पर राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए। बकिया भारत का नागरिक दोनों में होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की एज दोनों में होना चाहिए। ये है बारीकी। बात को समझ रहे हैं? चलिए, अगर बात समझ रहे हैं तो आते हैं हम अब अपने पुराने फिर से एक बार पुनः उपराष्ट्रपति के टॉपिक पर। इसके अलावा आपको भैया एक चीज ध्यान दीजिएगा, जो आर्टिकल आपको बताया गया है सिक्सटी फाइव, अगर किसी कारणवश राष्ट्रपति का पद खाली है तो आपके उपराष्ट्रपति महोदय कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। अनुच्छेद पैंसठ के तहत उपराष्ट्रपति महोदय कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, उपराष्ट्रपति की अगर हम बात करें, उपराष्ट्रपति की, ठीक है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है, तो आपको बताना होगा उपराष्ट्रपति। इसके अलावा और क्या भाई, और एक चीज ध्यान दीजिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है क्या, अगर मान लीजिए जैसे कोई राष्ट्रपति पद है, राष्ट्रपति है, एक चीज ध्यान दीजिएगा, आगे बढ़िए उपराष्ट्रपति हैं, फिर आगे बढ़िए सर्वोच्च, कहाँ के भैया? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश। बात को समझ रहे हैं? यानी कहने का मतलब अगर किसी समय ऐसी कोई परिस्थिति, ऐसी कोई स्थिति विद्यमान हो जाए कि मान लीजिए राष्ट्रपति उस समय पद पर नहीं है, तो भैया उपराष्ट्रपति महोदय राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। अगर मान लीजिए किसी समय ऐसी स्थिति सिचुएशन पैदा हो जाए कि आपके न तो राष्ट्रपति हैं न तो उपराष्ट्रपति हैं, तो उस समय आपके सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वो भैया आपके राष्ट्रपति के रूप, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। बात को समझ रहे हैं? जब दोनों पद भैया उपराष्ट्रपति का भी और राष्ट्रपति का भी पद, दोनों का पद खाली होगा, तो आपके सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। अगर मान लीजिए ऐसी कोई स्थिति विद्यमान हो जाए कि भैया उस समय सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का भी पद खाली है, अब बात समझिए, तो अगर सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का भी पद खाली है तो वहां के सुप्रीम कोर्ट के जो वरिष्ठ है भैया, कहने का मतलब कि जो वरिष्ठ है जज होंगे, यानी सुप्रीम कोर्ट में चीफ के जस्ट बाद जो वरिष्ठ जज होंगे वो भैया आपके राष्ट्रपति के रूप में कार्यवाहक कार्य करेंगे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एक बार स्थिति ऐसी ही पैदा हुई कब, एक बार ऐसी ही स्थिति पैदा हुई कब, <clears throat> मैं बताना चाहूंगा, उन्नीस सौ उनहत्तर की बात है। उन्नीस सौ उनहत्तर में जब आपके राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन। क्या नाम आता है भैया? डॉक्टर जाकिर हुसैन आपके राष्ट्रपति थे। तो भैया अच्छी तरह जानते हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु हो गई थी, तो उसके बाद कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कौन किया था भैया? उपराष्ट्रपति, यानी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कौन किया था? तो आपके वीवी गिरी महोदय। ध्यान दीजिएगा, वीवी गिरी महोदय, और वीवी गिरी वही द्वितीय चक्र की मतगणना जिनके समय करानी पड़ी थी, तो वीवी गिरी महोदय उस समय आपके उपराष्ट्रपति थे। तो भैया वीवी गिरी महोदय कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहे थे। तो हुआ क्या, हुआ क्या फिर भैया, इधर जाकिर हुसैन की मृत्यु हो चुकी है, तो वीवी गिरी जी यहाँ कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहे हैं। लेकिन वीवी गिरी जी को जब राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ना हुआ तो भैया ये भी पद खाली किए। तो कुल मिलाकर उस समय उपराष्ट्रपति का भी पद खाली हुआ, राष्ट्रपति का पद तो ऑलरेडी ही खाली था। तब आपके क्या नाम, मोहम्मद हिदायतुल्लाह, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह, तो भैया वो आपके कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे। बात को समझ रहे हैं? चलिए, अगर यहां तक बात समझ में आ रही है तो भाई बिल्कुल क्लियर कट रहिएगा, फंडा बिल्कुल क्लियर कट रखिएगा। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, क्या ध्यान देने की बात है? ध्यान देने की बात क्या है भाई?
अगर मान लीजिए, कल्पना करिए थोड़ी देर के लिए, क्या? अगर आपको समझना है, क्या समझना है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि भैया उनका पेमेंट कितना होता है उपराष्ट्रपति, यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, उपराष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति की पेमेंट, ठीक है, या आप क्वेश्चन एक ये भी बनता है, क्या बनता है, उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो आप उपराष्ट्रपति को अगर त्याग पत्र देना है, त्याग पत्र देना है तो ये किसको देंगे भैया? ये आपके राष्ट्रपति महोदय को देंगे। बात को समझिएगा। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, अगर राष्ट्रपति को त्याग पत्र देना है तो ये भैया आपके उपराष्ट्रपति को देंगे, और उपराष्ट्रपति को अगर त्याग पत्र देना है तो राष्ट्रपति को त्याग पत्र देंगे। ये भी बात आप लोग क्लियर कट जानते रहिएगा, ठीक है। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा, चूंकि उपराष्ट्रपति आपके ये भैया राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। कैसे होते हैं भैया? ये पदेन सभापति होते हैं। एक चीज ध्यान दीजिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा ऐसा पदाधिकारी है जिनको अपने पद के लिए वेतन नहीं मिलता? तो भैया उनको अपने पद के, कौन से ऐसे पदाधिकारी हैं जिनको अपने पद के लिए वेतन नहीं मिलता? तो भैया पद के लिए वेतन आपके उपराष्ट्रपति अपने पद के लिए वेतन नहीं मिलता, इनको वेतन नहीं मिलता। अब कई लोग कह रहे होंगे कि गुरुजी आप क्या अनाप शनाप पढ़ा रहे हो, गुरुजी आप का अवाण बवाण पढ़ा रहे हैं, उपराष्ट्रपति का वेतन ही नहीं मिलता। अरे मैं ये नहीं कह रहा हूं यार, मैं ये केवल कह रहा हूं कि उपराष्ट्रपति का जो पद है उस पद के लिए उनको वेतन नहीं मिलता। बाकी चार लाख किस चीज की वेतन मिलता है? चार लाख उनको हर महीने पेमेंट मिलता है उपराष्ट्रपति महोदय को। तो किस बात के लिए मिलता है? तो भैया वो आपके यहां देखिएगा, राज्यसभा के पदेन सभापति आपके कौन होते हैं? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। इस बात को आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। तो भैया एक चीज ध्यान दीजिएगा कि उपराष्ट्रपति को अपने पद के लिए वेतन जरूर नहीं मिलता, लेकिन जब उनको चार लाख रुपए महीनवारी मिलता है तो राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में उनको चार लाख पेमेंट मिलता है। कितना? चार लाख तनख्वाह हर महीने मिलती है। और भैया राष्ट्रपति को कितना मिलता है? आपके राष्ट्रपति महोदय को पांच लाख रुपया हर महीने मिलता है। बहुत बड़ी रकम होती है गुरु।
कितनी बड़ी रकम? बहुत जबरदस्त रकम होती है। पांच लाख मिल जाए समझ सकत है ना, बात समझता है कि नहीं भाई? अगर समझता है ठीक है, ना ही समझता है तो कोनो बात नहीं ना। ये तो रही भैया जो आए दिन आपसे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। आर्टिकल 69 में चर्चा कर चुका हूं, उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण से संबंधित है। जो आर्टिकल 60 है ये राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण से संबंधित है। किससे? राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण से संबंधित है आपका आर्टिकल 60। बात को समझ रहे हैं? चलिए, अगर बात समझ में आ रही है तो भाई ठीक है, नहीं समझ में आ रही है तो कोशिश करिएगा। और एक चीज ध्यान देने की बात है, क्या राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है? राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है? यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि राज्यसभा की अध्यक्षता, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है तो आप उत्तर किसको करेंगे? तो आपको बताना होगा उपराष्ट्रपति। क्या बताएंगे आप लोग? बताइएगा उपराष्ट्रपति। राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो आपके उपराष्ट्रपति। और एक चीज ध्यान दीजिएगा भाई, ये बहुत पुराना क्वेश्चन हो गया, कई बार पूछा गया है। उपराष्ट्रपतियों की अगर हम बात करें थोड़ा से, उपराष्ट्रपति की किसकी बात करें? उपराष्ट्रपतियों की अगर हम बात करें तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे तो आपको बताना होगा, क्या बताना होगा? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। क्या? सर्वपल्ली राधाकृष्णन आपको उत्तर करना होगा। पूछिए क्यों करना होगा? हम लोग 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाते हैं। आप लोग कहेंगे हाँ गुरुजी मनाते हैं, बिल्कुल मनाते हैं, बहुत साल से मनाते हैं। तो भैया यही डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं, यही राधाकृष्णन सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं जिनका हम क्या 5 सितंबर, 5 सितंबर को हम लोग जन्म दिवस मनाते हैं शिक्षक दिवस के रूप में। किसके भैया? क्योंकि यार अध्यापक थे वो, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी अध्यापक थे, इसीलिए हम लोग 5 सितंबर को इनका जो जन्मदिन है उसको शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। बात को समझिएगा। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, एक चीज क्वेश्चन यहां से और बनता है क्या कि पहली बात तो ये पहले आपके उपराष्ट्रपति हैं, लेकिन क्वेश्चन बनता है कि आपके द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे? तो ये भारत के द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
भारत के द्वितीय राष्ट्रपति, द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे? राष्ट्रपति की मैं बात कर रहा हूं, प्रेसिडेंट की, न कि वाइस प्रेसिडेंट। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत के द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे, तब भी आपका उत्तर होगा यही वाला, सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वितीय आपके राष्ट्रपति हैं, ठीक है, और पहले आपके प्रथम आपके उपराष्ट्रपति हैं। बात को समझ रहे हैं? और एक चीज ध्यान दीजिएगा, जहां पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दो बार, यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति रहे, दो बार दो कार्यकाल के लिए लगातार वो भैया राष्ट्रपति रहे। उसी तरह से यहाँ पर आपके प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, ये भैया दो बार लगातार आपके उपराष्ट्रपति रहे, ठीक है, लगातार दो बार उपराष्ट्रपति। अब कुछ लोगों के दिमाग में बात आ रही होगी, गुरुजी आप लेटेस्ट वर्जन से वाकिफ नहीं हैं क्या, इसलिए कि आप केवल बता रहे हैं कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन ही दो बार लगातार उपराष्ट्रपति रहे। भैया मैं जानता हूं जो आप कहना चाह रहे हैं, आपके भाव को मैं पकड़ लिया। तो लगातार दो बार अगर उपराष्ट्रपति आपसे भैया राजा बाबू पूछा जाए कि लगातार दो बार उपराष्ट्रपति कई जने रहन, कई व्यक्ति रहन, तो लगातार दो बार उपराष्ट्रपति, एक तो आपके ध्यान दीजिएगा, क्या नाम, आइए देखते हैं। एक आपके भैया शिक्षक दिवस वाले सर्वपल्ली राधाकृष्णन महोदय हैं, राधाकृष्णन, ठीक है। और दूसरे कौन हैं? दूसरे हैं आपके गाजीपुर वाले भैया हामिद अंसारी जी। क्या नाम आता है उनका? हामिद अंसारी जी, हामिद अंसारी। कहने का मतलब कि दो व्यक्ति ऐसे हैं जो कि लगातार दो बार उपराष्ट्रपति पद का, उपराष्ट्रपति के पद को सुशोभित कर चुके हैं। एक आपके हैं सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि पहले उपराष्ट्रपति थे, दो बार लगातार वो रहे क्रम से। इसके बाद उपराष्ट्रपति आपके दो बार लगातार हामिद अंसारी जी रहे। इसके बाद भैया ध्यान दीजिएगा, अगर हम आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, क्या पूछा जाए भैया, पहले आपसे उपराष्ट्रपति पूछा जाए तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन को बताएंगे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया वर्तमान में, वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है, तो भैया आपको बताना होगा वर्तमान में वेंकैया नायडू। वेंकैया नायडू ये भैया भाजपा, ठीक है, भाजपा पार्टी से हैं, कमल वाले सिंबल से हैं। तो वेंकैया नायडू इसमें प्रेजेंट टाइम में आपके प्रेजेंट टाइम में आपके उपराष्ट्रपति हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करें थोड़ा से, क्या बात करेंगे भाई, अगर हम थोड़ा से बात करें, ये आपके कौन से तेरहवें, तेरहवें उपराष्ट्रपति हैं। कैसे? व्यक्ति क्रम की दृष्टि से अगर हम देखें, व्यक्तियों की दृष्टि से देखें तो ये भैया तेरहवें आपके उपराष्ट्रपति हैं। अगर कार्यकाल की दृष्टि से देखें, कार्यकाल की दृष्टि से ध्यान दीजिएगा, दोनों क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कार्यकाल की दृष्टि से, कार्यकाल के दृष्टिकोण से या कार्यकाल की दृष्टि से वेंकैया नायडू साहब किस नंबर के आपके उपराष्ट्रपति हैं, तो आपको बताना होगा ये भैया पंद्रहवें क्रम की। पूछिए क्यों? कार्यकाल की दृष्टि से देखेंगे भैया व्यक्ति क्रम से तेरहवें हैं। सर्वपल्ली राधाकृष्णन दो बार, तो एक और ऐड करिए, हामिद अंसारी जी दो बार, एक और ऐड करिए, तो भैया पंद्रहवें। कार्यकाल के दृष्टिकोण से ये पंद्रहवें आपके उपराष्ट्रपति हैं, लेकिन व्यक्ति के दृष्टिकोण से आपके तेरहवें व्यक्ति हैं। ये भी बात आप क्लियर कट जानते रहिएगा। बात को समझ रहे हैं? चलिए, बात अगर समझ में आ रही है तो भाई ठीक है। इसके अलावा आपको उपराष्ट्रपति से क्वेश्चन क्या बनता है भैया, इनका पेमेंट हो गया, शपथ ग्रहण ये आपके राष्ट्रपति के समक्ष करते हैं, ठीक है, और इनको अपने पद के लिए वेतन नहीं मिलता। ये बहुत, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, टीजीटी पीजीटी में भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसे कौन से पदाधिकारी हैं जिनको अपने पद के लिए वेतन नहीं मिलता, अपने पद के लिए आपके उपराष्ट्रपति जी को वेतन नहीं मिलता, उनको बल्कि किसके, राज्यसभा के सभापति के रूप में पेमेंट इनको मिलता है चार लाख रुपए हर महीने। बात को समझ रहे हैं? चलिए, यहां तक बात समझ में आ रही है। चलिए, और एक चीज ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करें भैया इनका कार्यकाल, कार्यकाल कितने वर्ष को होता है? इनका कार्यकाल कुल मिलाकर पांच वर्ष का होता है। कितने वर्ष का कार्यकाल? पांच वर्ष का। राष्ट्रपति का अगर कार्यकाल पूछा जाए तो पांच वर्ष का। इसके पहले इनको कैसे हटा सकते हैं भैया? वही बात है, साधारण बहुमत से हम आप अपने उपराष्ट्रपति जी को हटा सकते हैं। पांच साल से पहले अगर हमको हटाना है तो साधारण बहुमत के द्वारा, ठीक है। चलिए चलिए, तो भाई आप लोग बात समझ रहे हैं, यहां तक बात जहां तक मैं समझ पा रहा हूं आप लोगों को समझ में आ रही होगी कि उपराष्ट्रपति से जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं यही यही क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, क्या ध्यान देने की बात है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछा गया है, क्या पूछा गया जानते हैं? कि उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का जो पद है, उपराष्ट्रपति का जो पद है आपका, ये किस देश के संविधान से लिया गया है? जैसा कि आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, भारतीय संविधान को जो है उधार का थैला कहा जाता है। भाई संसदात्मक व्यवस्था किसी देश से ली गई है, मूल अधिकार किसी दूसरे देश से लिया गया है, ठीक है, संविधान की सर्वोच्चता कहीं से ली गई है। इसी प्रकार से आपका ये जो उपराष्ट्रपति का पद है ये भी किसी देश के संविधान से प्रेरित है, कहीं से लिया गया है। तो आप उत्तर क्या करेंगे भैया, ये कहाँ से लिया गया है? तो आपको बताना है उपराष्ट्रपति का पद जो है संयुक्त राज्य अमेरिका से, कहाँ से? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। बात को समझ रहे हैं, कहाँ से लिया गया भैया? उपराष्ट्रपति का पद आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। ये भी बात आप क्लियर कर जानते रहिएगा, ठीक है। चलिए, और एक चीज ध्यान दीजिएगा, उपराष्ट्रपति से संबंधित और क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जो आपके परीक्षा में आए दिन क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं उन्हीं के विषय में अभी तक जिक्र कर रहा था, ठीक है। चलिए, यहां तक बात समझ रहे हैं आप लोग? चलिए, बात बिल्कुल समझ रहे हैं। तो अब हम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा था आर्टिकल की मैं जिक्र कर चुका हूं, आपके तिरसठ वाला आर्टिकल, 64 वाला, 65 कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उपराष्ट्रपति कार्य करता है, 66 निर्वाचन के बारे में है, ठीक है। इसके अलावा उनहत्तर उपराष्ट्रपति के शपथ ग्रहण से है। इकहत्तर में क्या है, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई विवाद उत्पन्न होता है तो उसका निश्चय, उसका अंतिम निर्णय कौन करेगा? आपका सुप्रीम कोर्ट करेगा, ठीक है। तो भैया महत्वपूर्ण आपके अनुच्छेद हो चुके, महत्वपूर्ण जानकारी हो चुकी। तो अब हम अपनी क्लास यहीं पर क्लोज करना चाहेंगे। कहां पर? यहीं पर। फिर हम अगले टॉपिक पे बाद में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। चलिए, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए भाई, अब हम अपनी क्लास यहीं पर क्लोज करना चाहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।